वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए और बल आइकन को दबाना ना भूलीगा तो गाइस आज हमारी वीडियो का टॉपिक है क्यों रेंट फर्टिलाइजर और विंगा प्लांट हाइब्रिट विंगा गाइस अगर आप भी इस ब्लूमिंग का जानना चाहते हैं रास तो इस वीडियो को पूरा देखेगा तो गाइस स्टार्ट करते हैं सबसे पहले गाइस इसकी केयर की बात करें तो तो काइस हमें जादा कुछ केयर नहीं करनी है आपको वसे से सनलाइट नहीं देनी है बिलकुल न सनलाइट देते हैं तो फिर इसकी जो लीव से यलोईश कलर की हो जाती है और यह प्लांट आपका डाइबी हो सकता है तो इसलिए आपको बस इसे मॉर्निंग की सनलाइट ही देनी है और गाइस वाटरिंग के बात करें तो इसमें ओवर वाटर बिलकुल नहीं करना है अगर आपके यहां पर जादा गर्मी पढ़ती है आप सुबह शाम पानी दे सकते हैं अदर्वाइस टैली पंजा बरियाना के एरिये में है तो आप बस शाम को वाटर दे सकते हैं वो चल जाएगा और अगर रेनी सीजन है तो उसमें तो गाइस एक-दो दीन छोड़ कर ही दीजी आपके बैदनेगे नहीं तो प्लांट फिर गल जाता है और वो मर जाताय इसलिए काई सब्समय ओवर वॉर्टर बिल्कुल नहीं करता है तो यह तो थी गाइस के केर की बात अप कर लेते हैं अब फर्टिलाइजर की बात गैस फर्टिलाइजर आपको नॉर्मल जो आप फर करेगा और फ्लावर सी फ्लावर साहेंगे आपके प्लांट में गाइज बनाना पीर फटिलाइजर तो बेस्ट आवर आप वो किसी भी प्लांट में दे सकते हैं बेही चक और आप नीम की खली फटिलाइजर दे सकते हैं सरसो की खली का दे सकते हैं और भी पहुत सारी फटिला तो आप अपने प्लांट के हिसाब से वाटर दे सकते हैं उसको सनलाइट दे सकते हैं फर्टिलाइजर दे सकते हैं यह सब आपके प्लांट के ओपर डिपेंड करता है जानशलाइजर दे सकते हुआ यह playful दे में फ़ेंड को सनलाइज देजर देसे वीकंड 돼 प्लांट के गए Lee काम आपको अच्छे लगी हो तो आप कोशीआ इस्चैनल को लाइक शेयर और स्प्सक्राइज़ पन्धूब कर दीजेगा और बल आइकन को दुबाना ना भूलेगा पर हमारी नई वीडियो को ज़रूर देखेगा बाई